हे दोस्तों, welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है थर्टीन ऑफ दिसंबर और परसों यानी फिफ्टीन ऑफ दिसंबर पे और एक धमाकेदार IPO Mrs Bectors Food IPO का लॉन्च होने जा रहा है मार्केट के ऊपर। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि आज की डेट पे ये आईपीओ का grey Market Premium प्राइस यानी डब्बा बाजार पे कितने भाव पे चल रहा है, और उसके ऊपर बेस करके हम ये भी पता कर लेंगे कि लिस्टिंग डे पे लिस्टिंग प्राइस अप्रॉक्सीमेटली कितने प्राइस पे हो सकता है। और गुड न्यूज़ ये है कि GMP पे दोस्तों आग लग चुका है, यानी रैप मतलब कंटिन्यूअसली GMP इसका बढ़ जा रहा है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT OPEN कर सकते हैं, जहां पे आपका Brokerage फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम grey Market Premium चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टीन दिसंबर 2020 ये आज का लेटेस्ट अपडेट है GMP का। GMP जो निकल के आ रहा है 195 से 200, जो कल था 185, आज और 15 पॉइंट बढ़ गया है, बढ़ के हो गया है 200 का। यानी जो Mrs Bectors Food IPO का जो इशू प्राइस है वह है 288 का, और उसके ऊपर आज की डेट में 200 का प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट पे। यानी अगर आप परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करोगे तो दोस्तों तो आप चौंक जाओगे। तो आपको ऑलमोस्ट 70% से थोड़ा कम 79.5 के आसपास आपको GMP नजर आएगा। दोस्तों 70% के आसपास आज की डेट में चल रहा है। आईपीओ तो अभी मार्केट में लॉन्च नहीं हुआ और लिस्टिंग डे तो और बहुत दिन बाकी है दोस्तों, 28 दिसंबर इसका लिस्टिंग डे है। तो इसके बीच में हो सकता है इसका मतलब grey Market Premium और ज़्यादा बढ़ जाए, इसका पॉसिबली ज़्यादा है दोस्तों, इसका चांस सबसे ज़्यादा है। तो दोस्तों अभी बात आता है कि इसी प्रीमियम के ऊपर अगर लिस्ट हुआ तो लिस्टिंग डे पे तो आपको धाकर यहाँ पे लिस्टिंग गेट मिल सकता है। तो दोस्तों इस आईपीओ के ऊपर मैं एक वीडियो आज सुबह ही अपलोड किया था कि Mrs Bectors Food IPO का कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स, वो सब देख के आपको आ, मतलब डिसीजन लेना है कि आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। मेरे राय तो यही है कि आप एक दिन for day one day two check कीजिए, उसके बाद डे थ्री पे आप अप्लाई कीजिए, क्योंकि आप देखा होगा कि बर्गर किंग आईपीओ में कितना ज़्यादा धमाकेदार रिस्पॉन्स मिला था बर्गर किंग आईपीओ के। बर्गर किंग कंपनी उतना ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है, लॉस मेकिंग कंपनी है, बट ये जो कंपनी है दोस्तों ये बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल कंपनी है। इसका ब्रांड वैल्यू थोड़ा कम है बट अदरवाइज कंपनी का परफॉर्मेंस ज़्यादा है।
बर्गर किंग आईपीओ से, बर्गर किंग कंपनी से। तो उसके हिसाब से मैं ये बोल सकता हूँ कि इस ये आईपीओ में भी आपको ज़बरदस्त लिस्टिंग गेन मिल सकता है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह का एक वीडियो मैं हर हर रोज़ इस चैनल के ऊपर अपलोड करूंगा ताकि आपको रोज़ का रोज़ जो grey Market Premium है वो आपको अप टू डेट हो जाए। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।